हेलो दोस्तों, नमस्कार। एक बार फिर से आप सभी युवा साथियों का एक नई ऊर्जा के साथ आपके अपने परिवार rankers gurukul state eexam में स्वागत है दोस्तों। और एक बहुत ही शानदार जबरदस्त न्यूज के साथ मैं आया हूं। आप सभी को पता ही चल गया होगा कि UPPET का नोटिफिकेशन आ चुका है, UPPET 2022। कुछ महत्वपूर्ण बातें बताते हुए सेशन को स्टार्ट करेंगे कि भैया क्या इसमें है और क्यों ये ज़रूरी है, इसके बारे में बात करेंगे। भैया देखना 27 अक्टूबर, कब की बात कर रहा हूं मैं, 27 अक्टूबर, 27 अक्टूबर 2022 के बाद जितने भी यूपी में, यूपी में आपके सी ग्रुप के फॉर्म आएंगे, आपके जैसे लेखपाल हुआ या लोअर पीसीएस से जो अलग वैकेंसी होती है, वो सभी जितने भी आएंगे आपके, उसमें आपका क्या हो गया, आपका उसमें पैट आपको चाहिए ही चाहिए, ठीक है। और जो इससे पहले आएंगे आपके फॉर्म, ठीक है, 27 अक्टूबर 2022 से पहले, उसमें UPPET आपका कौन सा भैया, UPPET 2021 वाले के आपका जो आपका सर्टिफिकेट है वो चाहिए। और उसमें केवल ऐसा नहीं कि क्वालिफाई होना चाहिए, ये आपने देख ही लिया होगा कौन से एग्जाम में भैया, यूपी लेखपाल का आपने पेपर देखा हो, यूपी लेखपाल वाले में क्या कर दिया गया, परसेंटाइल कितने पे, लगभग 60 पे लगाया ना, फिफ्टी, सिक्सटी परसेंटाइल लगभग लगाया है आपका। तो कहने का मतलब है UPPET जो है आपको वो अच्छे नंबर से क्वालिफाई करना पड़ेगा, तभी आप आने वाले सभी एग्जाम को क्या कर पाएंगे, क्वालिफाई कर पाएंगे, ठीक है, तभी आप उसमें क्या एंट्री भी ले पाएंगे। और देखो इसको मतलब अगर हम, मैं इसको कंपेयर करूँ किस एग्जाम के लेवल का, तो यूपी पुलिस के लेवल का मैं इसका एग्जाम बता सकता हूँ। लेकिन सबसे अच्छी और खुशी की बात है कि इसमें जीएस भाई अच्छे नंबर की आती है, अच्छे खासे नंबर की, यानी 50% रोल किसका रहता है, जीएस का रहता है। सर आप ऐसा कैसे कह सकते हैं? तो सबसे पहले देखिए, मैं हमेशा एक बात बोलता हूं कि अगर भैया आपको दिल्ली से चंडीगढ़ जाना है तो सबसे पहले आपको क्या पता होना चाहिए, ये रास्ता पता होना चाहिए कि कौन सा हाईवे बेस्ट है हमारे लिए। यानी सबसे पहले आपको क्या पता होना चाहिए, रास्ता पता होना चाहिए। कोई भी एग्जाम क्रैक करना है उसमें सबसे पहले आपको क्या पता होना चाहिए, सिलेबस पता होना चाहिए। और सिलेबस पता होने के साथ साथ वो रटा होना चाहिए, ताकि आपको बार बार याद आए कि हाँ भैया मुझे ये टॉपिक पढ़ना है क्योंकि सिलेबस में है, ये टॉपिक नहीं पढ़ना क्योंकि सिलेबस में नहीं है, ठीक है। हमें साथ में ये भी बहुत जरूरी होता है कि क्या ना पढ़े, क्या ना पढ़े। तो आज की क्लास में जो मैं डिस्कस करने वाला हूँ, सिलेबस डिस्कस करने वाला हूँ, आपका स्ट्रेटजी आपके, डिस्कस करने वाला हूँ, और साथ ही साथ ये डिस्कस करने वाला हूँ कि क्या गलती ना करे किताब का, ताकि आपका पेट एग्जाम जो है क्वालिफाई हो जाए। ये गलती करने पर आपका पेट एग्जाम रुक जाएगा, वो कौन सी गलती है वो भी डिस्कस करेंगे। सबसे पहले हम ज़्यादा बातें ना करते हुए कहाँ चल लेते हैं भाई, हम चलते हैं आपका सिलेबस पे। कहाँ पे चलते हैं, सिलेबस पे।
तो देखिएगा साफ साफ लिखा है कि इस परीक्षा प्रश्नों का प्रकार बहुविकल्पीय रहेगा तथा प्रश्न पत्र द्विभाषी यानी हिंदी और अंग्रेजी दोनों भाषा में आएगा। ठीक है, इसके लिए आपको कितने घंटे का समय दिया जा रहा है? दो घंटे का समय दिया जा रहा है। ये क्लियर बात है कि ये एग्जाम ऑफलाइन होगा ना कि ऑनलाइन होगा। ठीक है, ठीक है, ऋणात्मक अंक की बात करें, नेगेटिव है वन बाई फोर्थ का, यानी पच्चीस परसेंट आपका, पच्चीस परसेंट की आपकी नेगेटिविटी है, निगेटिव मार्किंग है आपकी। ठीक है, अब देखो हम बिल्कुल इसमें सब्जेक्ट पढ़ेंगे बहुत अच्छे से। भारतीय इतिहास पांच नंबर का बताया गया है, भारतीय राष्ट्र आंदोलन पांच नंबर का बताया गया है। सबसे बड़ी बात है इसमें सिलेबस में डिक्लेयर भी कर दिया कौन सा टॉपिक, वो भी बताएंगे, पहले देख लेते हैं कैसे कैसे क्या क्या है। यानी मोटे मोटे तौर पर मैं कह सकता हूं दस नंबर का इतिहास पूछा जाएगा। कितने नंबर का इतिहास? दस नंबर का। पांच नंबर का भूगोल हो गया, पांच नंबर की अर्थव्यवस्था हो गई, संविधान कॉन्स्टिट्यूशन आपका कितने नंबर का हो गया? पांच नंबर का हो गया। सामान्य विज्ञान, फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायो तीनों पांच नंबर की हो गई। आपका प्रारंभिक अंकगणित, ठीक है, कितने नंबर का हो गया? पांच नंबर का। हिंदी पांच नंबर की हो गई, अंग्रेजी पांच नंबर की हो गई, रीजनिंग पांच नंबर की हो गई, करंट अफेयर दस नंबर की हो गई और सामान्य जागरूकता आपकी दस नंबर की हो गई। यानी अगर मैं बात करूं मोटे मोटे तौर पर आपकी जीएस जो है पचास नंबर की है। कैसे है वो देख लेते हैं। हिंदी गद्यांश, हिंदी व्याकरण पांच की थी और गद्यांश दस का, टोटल हिंदी आपकी पंद्रह नंबर की, यानी सबसे ज्यादा जीएस सेकंड नंबर पे आपकी क्या आ रही है? हिंदी। ठीक है, तो कैसे कैसे आपको इसके पूरे सभी सब्जेक्ट के बारे में बताऊंगा, कैसे कैसे किस किस टीचर को फॉलो करना है, कहां से क्या पढ़े, इसमें मैं आपकी क्या सहायता करूंगा और एक अच्छा सा अनाउंसमेंट भी आपको देने वाला हूं कि इसमें मैं आपके लिए क्या करने वाला हूं। शानदार जबरदस्त डंगे की डंके की चोट पे कहने वाला हूं कि ये कर लेना, मेरे साथ दे देना, हंड्रेड परसेंट क्वालिफाई होगा बेहतरीन परसेंटाइल के साथ, जबरदस्त परसेंटाइल के साथ। ठीक है, चलेगा। उसके बाद करते हैं ग्राफ की व्याख्या। इसमें ग्राफ दे, दे दिया जाता है, उससे प्रश्न पूछते हैं। दस नंबर का ये तालिका की व्याख्या, ये डीआई मान लो एक तरीके से दस नंबर का ये। कुल मिला के ये भाई साहब आपका होता है सौ नंबर का। कितने नंबर का होता है? ये आपका होता है सौ नंबर का, यहां से आता है। अब इसमें हम पढ़ लेते हैं एक एक बार पूरा सिलेबस और उसको समझेंगे किस प्रकार से क्या क्या उसमें चीजें हैं। देखिए बहुत अच्छे से, बहुत अच्छे से सजाया गया सिलेबस को। देखो उसने, इन्होंने कहा है कि भारतीय इतिहास, केवल अभी हम भारतीय इतिहास की बात कर रहे हैं। भारतीय इतिहास में इन्होंने क्या बताया कि सिंधु घाटी सभ्यता यानी इंडस वैली सिविलाइजेशन से प्रश्न आएगा भाई, पिछली बार भी आया था। वैदिक काल से आएगा, बौद्ध धर्म से आएगा, जैन धर्म से आएगा, मौर्य वंश से आएगा, गुप्त वंश से आएगा, हर्षवर्धन, राजपूत काल, सल्तनत काल, ये बारह सौ छह से लेके पंद्रह सौ छब्बीस वाली बात कर रहा है, यानी मिडाइवल की बात कर रहा है। मराठा, ब्रिटिश राज्य एवं उसके आर्थिक प्रभाव, यानी जो आपका मॉडर्न हिस्ट्री का स्टार्टिंग फेज होता है वहां की बात कर रहा है।
अब एक बात याद रखना, इसमें ये वाला सोच के पहला चैप्टर मत छोड़ देना कि जो हिस्ट्री का डिवाइड किया गया है, जिसमें कहा गया है प्री प्रोटो हिस्टोरिकल एज, प्राग ऐतिहासिक काल, आद ऐतिहासिक काल, ऐतिहासिक काल, वो भी पढ़ लेना, ठीक है, क्योंकि प्रश्न पूछा जा सकता है, ठीक है। वैसे तो सिलेबस से बाहर नहीं आता, पर क्योंकि वो इसी के चैप्टर के अंतर्गत आता है। जैसे आपका सिंधु घाटी सभ्यता जब पढ़ोगे तो उसमें पढ़ोगे आप आद इतिहास काल, इसको आद इतिहास काल कहते हैं। वैदिक काल को कहते हैं आपका ऐतिहासिक काल। तो वो अंतर आपका पहले चैप्टर से क्लियर होता है, ना भी लिख रखा हो तभी आपको पढ़ना है, तो भी आपको पढ़ना है। अब देखो भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन, जैसे यूपीएससी में सिलेबस बताया गया ना कि पहली लाइन में आर्ट एंड कल्चर और दूसरे नंबर में क्या कहता है कि 1857 से लेकर 1947 तक आपको पढ़ना है। सेम उसने भी इस प्रकार से कह दिया कि स्वाधीनता आंदोलन, महात्मा गांधी का जन्म व अन्य नेताओं की भूमिका, चाहे उसमें अंबेडकर साहब हो, चाहे उसमें भग, आपके भगत सिंह रहे हो, जवाहरलाल नेहरू रहे हो, ठीक है, दादा भाई नौरोजी रहे हो, जितने भी आपके, जितने भी आपकी पर्सनैलिटी रही है, ठीक है, आंदोलन के समय सभी के बारे में पढ़ना है। क्रांतिकारी आंदोलन आपके सुभाष चंद्र बोस हो, ठीक है, विधायी संशोधन जितने भी रहे हैं आपका स्पेशल, देखो बाकायदा टॉपिक का नाम दे दिया भारत छोड़ो आंदोलन, बाकायदा नाम दे दिया नेताजी सुभाष चंद्र बोस। और एक सबसे खतरनाक वर्ड होता है इत्यादि, ये भी इसने लगा दिया इसमें। तो यानी आपका कुल मिला के 10 नंबर का भाई साहब मोटा मोटा तौर पे आपको क्या आना है, आपका 10 नंबर पे क्या आएगा, 10 नंबर का आपका आएगा, यानी मैं लिख, लिख सकता हूं हिस्ट्री कितने नंबर की हो गई, हिस्ट्री आपकी हो गई 10 नंबर की, जिसपे सबसे पहले आपको ध्यान देना है वो क्या है भाई साहब, आपकी हिस्ट्री है। 10 नंबर की आपकी क्या हो गई, हिस्ट्री हो गई, क्लियर हो गई। 10 नंबर की आपकी क्या हो गई, हिस्ट्री हो गई। उसके बाद भारत का, भारत एवं विश्व का भौतिक भूगोल, फिजिकल ज्योग्राफी कह रहा है इंडिया की और वर्ल्ड की। फिजिकल ज्योग्राफी में क्या आता है, फिजिकल ज्योग्राफी आपने सेकंड चैप्टर यदि एनसीईआरटी का कभी पढ़ा हो आपको पता होगा कि उसका नाम है physical division of India, Bharat का भौतिक विभाजन। उसमें क्या होता है, उसमें हिमालय आता है, उसमें पठार आता है, उसमें आपका द्वीप आते हैं, आर्किपेलागो यानी द्वीप समूह, ठीक है, उसमें आपके मरुस्थल आते हैं, उसमें आपके मैदान आते हैं, उन सभी का जिक्र यहाँ पे करना है। फिर तीसरा चैप्टर आपने पढ़ा होगा आपका अपवाह तंत्र, ड्रेनेज सिस्टम, अपवाह भी पूछे जाएंगे, घाटियां पूछे जाएंगी, मरुस्थल पूछे जाएंगे, वन पूछे जाएंगे, टाइम जोन पहला चैप्टर वाला, जिसे भारत का टाइम जोन कहाँ से गुजरता है, इंडियन स्टैंडर्ड टाइम कहाँ से आपका। बहुत सारे बच्चे तो अभी भी ये कह रहे होंगे कि सर इलाहाबाद के नैनी क्षेत्र से नहीं भाई, मिर्जापुर से गुजरता है, ठीक है, ठीक है। कितने स-, सा-, कितने घंटे आ गए, साढ़े पांच घंटे आ गए, ये वाले प्रश्न पूछे जाएंगे। फिर ये इसने केवल भारत के संदर्भ में नहीं पूछना, विश्व के संदर्भ में भी पूछेगा। जनसंख्या एवं उसके प्रभाव इत्यादि, ये वर्ड जब लगा देता ना इत्यादि, तो बस ये समझ लो कि और अच्छे से। और ये कैसे पता चलेगा, कैसे प्रश्न आएंगे, तो सबसे पहले मैं आपको प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस करवाने वाला हूं। नेक्स्ट वीडियो में आपके प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस मिलेंगे। पिछले साल दो शिफ्ट में पेपर हुए थे, दोनों मैं आपको कराऊंगा और तब आपको पूरा अच्छे से अंदाजा लग जाएगा कि क्या था क्या नहीं और किस प्रकार से आगे काम चलेगा, वो भी मैं इसमें बताऊंगा। अर्थव्यवस्था की बात करते हैं, इकोनॉमिक्स की बात करते हैं, भारतीय अर्थव्यवस्था, योजना, पंचवर्षीय योजना, मिश्रित अर्थव्यवस्था, दुग्ध विकास, श्रम सुधार इत्यादि, ये सारे इसमें प्रश्न आने वाले इकोनॉमिक्स में। जितना भी मैं आपको करवा दूंगा, लगभग अभी हमारे पास मोटा मोटा पिछहत्तर दिन है, पिछहत्तर दिन में जितने टॉपिक करा दूंगा ना दोस्त, उससे बाहर नहीं जाएगा, याद रखना। एक एक प्रश्न मिलवा दूंगा बाद में आपको। बस मेरे साथ आपको क्या करना है, कदम से कदम मिला के चलना है, एक भरोसा बनाए रखना है। भरोसा बनाए रखोगे तो डेफिनेटली आपको कुछ ना कुछ नहीं जबरदस्त सब कुछ यहीं से मिलेगा। भारतीय संविधान की मुख्य विशेषता भाई एकल नागरिकता है, ठीक है। यहाँ इसमें संविधान संशोधन होता है, ठीक है। जो संविधान संशोधन है वो तो संशोधन होता है वो बड़ा ही कठोर और बड़ा ही लचीला दोनों प्रकार का होता है, ठीक है। संसदीय प्रणाली कहाँ से ली गई है, संसदीय प्रणाली है कैसी, ठीक है। डीपीएसपी कहाँ से लिए गए हैं, किस आर्टिकल से किस आर्टिकल में, किस आर्टिकल में क्या क्या है, बाकायदा टॉपिक का नाम लिख दिया। न्यायालय जुडिशरी के बारे में, आपका लोकल गवर्नमेंट, और देखो यूपी का एग्जाम है तो पंचायत ग्राम राज्य संस्था ना आए, पंचायत ना पूछी जाए तो ऐसा हो ही नहीं सकता, ठीक है। चलिए यूपी की कुछ खास बात है इसमें। अब देखो पूरा फिजिक्स केमिस्ट्री बायो पर इसने एक वर्ड जो जोड़ दिया प्रारंभिक, यानी आपका बेसिक फिजिक्स केमिस्ट्री बायोलॉजी पूछी जाएगी, बहुत ज़्यादा डीप नहीं पूछी जाएगी। क्या आप इसके लिए भाई मैं आपको ये कह दूं भैया ट्वेल्थ की उठा लो आपके NCERT, normal physics chemistry bio पूछी जा रही है, बहुत हार्ड नहीं पूछी जाएगी। पांच नंबर का ये भी आता है आपका। अंकगणित भी जो आपका मैथ है, पूर्ण अपूर्ण संख्या, परसेंटेज, स्क्वायर, ठीक है, सिंपल और सिंपल इंटरेस्ट और आपका सी I S I ये पूछा जाएगा, ठीक है। ओ एवरेज पूछा जाएगा, घातांक पूछा जाएगा, घात पूछा जाएगा, पांच नंबर का आएगा। इन सभी टॉपिक की आदित्य सर की आप क्लास देख लेना, आपका काम बन जाएगा। ऐसे ही आपकी सामान्य हिंदी, हिंदी के लिए तो आपके विजयकांत सर बराबर आपके साथ मेहनत करेंगे। संधि की बात करें, विलोम शब्द की बात करें, पर्यायवाची की बात करें, वाक्यांश के लिए एक शब्द की बात करें, मुहावरे की बात करें, लेखक, आपका रचना, सामान्य अशुद्धि, सब के बारे में आपकी हर एक अच्छे से गाइडेंस करेंगे आपके विजयकांत सर। एक एक चीज़ उनकी फॉलो कर लेना, मुझे नहीं लगता कि पंद्रह में से आपके गारंटी से एक भी नंबर कट जाए, पंद्रह में से पंद्रह ही आएंगे। बहुत बारीकी से चीज़ों को पढ़ाते हैं और बहुत अच्छे से पढ़ाते हैं, ठीक है, फुल एनर्जी के साथ। सामान्य अंग्रेजी, अंग्रेजी व्याकरण, रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन नॉर्मल सी आएगी, इसके लिए कुछ ज़्यादा टेंशन लेने की आपको जरूरत नहीं होगी। रीजनिंग के लिए आपके रीजनिंग गुरु जिंदाबाद है भाई। आपका जो क्रम है, रैंकिंग है, स, स, आपका संबंध है कैलेंडर, कैलेंडर के लिए तो आप डायरेक्ट भी डाल सकते हो कैलेंडर बाय vikramjeet sir, एक वीडियो है मैराथन, पूरा कैलेंडर कर लेना, उससे बाहर अगर प्रश्न आ जाए ना तो मुझे बता देना। सारा कंसेप्ट करवा रखा है सर ने कैलेंडर वाले, मैंने खुद पढ़ा था, मैंने खुद पढ़ा है। जब मेरा पीसीएस का एग्जाम था ना, पीसीएस के एग्जाम में जो सी सेट आता उसके लिए मैंने खुद पढ़ा था, बहुत शानदार जबरदस्त पढ़ा रखा है भाई, उसमें कोई मतलब ऐसे बढ़ा चढ़ा के बताने वाली बात नहीं, एक नंबर की चीज़ है, ठीक है। कोडिंग डिकोडिंग सर की एक क्लास कोडिंग डिकोडिंग की भी पूरी पड़ी है, coding decoding by Vikramjeet sir कर देना, उससे भी भला हो जाएगा, ठीक है। या फिर आपका स्पेशल हम क्लास लगवा भी देंगे, उसके लिए कोई इतनी टेंशन आपको लेने की जरूरत नहीं है, ठीक है। उसके लिए आपको इतनी जरूरत और उसके लिए इतनी आपको टेंशन लेने की जरूरत नहीं है, ठीक है।
अब आ जाते हैं, देखो ये बड़ा अच्छा, तीस नंबर तो वहां पे हो गए थे जीके के, दस नंबर की कहा इसने करंट अफेयर और वर्ल्ड और भारत दोनों की मिला के, प्लस स्टेट की भी मिला लो इसमें। सामान्य जागरूकता, सामान्य जागरूकता में कैसी कैसी बात कर रहा है कि भारत के पड़ोसी देश, यही चैप्टर आप ज्योग्राफी में पढ़ोगे। मुद्रा, राजधानी सेम ज्योग्राफी में भी पढ़ते हैं, यहाँ पे पढ़ लेंगे। अंतर्राष्ट्रीय दिवस, ठीक है, भारतीय पर्यटन स्थल, भारतीय कला एवं संस्कृति, इतिहास में ऑलरेडी पढ़ाऊंगा, फिर यहाँ पे भी काम आ जाएगा और यहाँ पे पढ़ाऊंगा। पुस्तकें एवं लेखक, जीएस का ही पार्ट है, पर यहाँ पे नया वर्ड दे दे, सामान्य जागरूकता यानी जनरल अवेयरनेस, ठीक है। आपके भारतीय अनुसंधान संगठन दस नंबर ये और दस नंबर ये, यानी ये टोटल करंट अफेयर जैसा ही रहता है, जो करंट अफेयर में पॉइंट रहते हैं वो इसमें पूछ लिया जाता है, यानी मोटा मोटा ये सारे करंट अफेयर के मुद्दे रहेंगे आपके। जैसे कोई सा देश आपके करंट अफेयर में ज़्यादा रहेगा उसको पूछ लिया जाएगा। अभी रिसेंटली जितने भी आपके पिछले तीन से तीन महीने छः महीने के पिछले इंटरनेशनल डे आपको याद कर लेना है, ठीक है। वो मैं आपको ट्रिक समय समय पर पूरी बताऊंगा कि आपको क्या करना है क्या नहीं, ठीक है। अपठ-, अपठित गद्यांश दस नंबर का आएगा, वैसे तो इसको सभी कर सकते हैं, पर फिर भी कुछ इसकी ट्रिक और होती है, वो भी आपको विजयकांत सर बहुत अच्छे से समझा देंगे, ठीक है। ग्राफ की व्याख्या, एक ग्राफ दिया होता है उसमें से कुछ प्रश्न पूछते हैं दस नंबर के ये, और इसको भी आप रीजनिंग में भी जोड़ सकते हैं, इसको डीआई बोल सकते हैं इसको, और ये भी तालिका, डीआई इसको बोलते हैं, तालिका की व्याख्या विश्लेषण, यानी ये भी आपके कोई ज्यादा स्पेशल इतना हार्ड नहीं है, इसकी भी हम स्पेशल क्लास लगवा देंगे एक अलग से, ठीक है। तो ये भी आपका मोटा मोटा, मैं स्पेशल अभी जीएस की बात कर रहा हूँ, स्पेशल जीएस आपके मोटे मोटे पचास नंबर के सौ में से, ठीक है। अब देखो कुछ महत्वपूर्ण प्रश्न जो आपके दिमाग में चल रहे होंगे, सर इसका पेपर का कैसा पैटर्न रहेगा? भैया एमसीक्यू पैटर्न ही रहेगा, बहुविकल्पी रहेगा। 0.25 की इसमें निगेटिव मार्किंग है, ठीक है। सौ प्रश्न पूछे जाने हैं और सौ ही नंबर के हैं, ठीक है। अब पूछा जाएगा कि आवेदन की सर इसमें योग्यता, भाई हाई स्कूल डाली गई है, और दूसरा एज की सुन लो, अट्ठारह से लेके चालीस तक की एज होनी चाहिए फॉर्म भरने के लिए। सारे प्रश्न क्लियर। अब आ जाते हैं काम की बात पे। अब किसकी बात पे आ जाते हैं? काम की बात पे आ जाते हैं, ठीक है भाई। अब आ जाते हैं काम की बात पे, ठीक है। काम की बात क्या है, ध्यान से सुनना। देखो मोटा मोटा कितना हो गया, दस नंबर का तो आपका भाई हिस्ट्री हो गया, बीस नंबर की आपकी जो होगी current affair plus general awareness होगी, जिसमें टॉपिक बता दिए गए बाकायदा। तीस नंबर तो हो गई है, कितने हो गए, तीस नंबर हो गई है। उसके बाद अगर मैं इसमें कुछ ज्यादा बड़ी बात ना बोलूं, ठीक है, ज्यादा बड़ी बात ना बोलूं तो ध्यान से देखो, आप छोटे टॉपिक छोड़ दो अभी, अभी मैं ज्योग्राफी इकोनॉमिक्स इनको छोड़ रहा हूं। तीस नंबर तो ये हो गए आपके।
तीस और तीस ये ले लो, जो बिल्कुल सिंपल ही है। साठ नंबर हो गए आपके, जो यानी हम थोड़ी मेहनत पे इतना तो बिल्कुल कर सकते हैं। जो ज़्यादा अगर हम हम क्या ना पढ़े, हम ज्योग्राफी ना पढ़े, हम पॉलिटी ना पढ़े, हम इकोनॉमिक्स ना पढ़े, हम मैथ्स ना पढ़े, हम रीजनिंग ना पढ़े, इतना तो हम जब कर सकते हैं। साठ नंबर का खेल तो ये हो गया। दस, बीस, तीस और प्लस आपके कितने हो गए, तीस नंबर के भी हो गए। क्योंकि आपको पता है कि हम बचपन से नाइन्थ, टेंथ, इलेवेंथ, ट्वेल्थ में आपका एक पैसेज होता था, उसमें से क्वेश्चन निकालते थे, एक ग्राफ दिया होता है, उसमें थोड़ी सी मेहनत की जरूरत होती है बस, यानी साठ नंबर तो जब कर सकते हैं। और ये भी ऐसा नहीं कि आप खाली बैठे हो, सो रहे हो और एग्जाम से एक दिन पहले उठो कर लोगे, इसमें भी अच्छी खासी मेहनत चाहिए, ठीक है। तो मतलब मैं आपके अंदर से डर निकालना चाहता हूँ, UPPET कोई इतना हार्ड नहीं है, ठीक है, इतना हार्ड नहीं है। तब आपको क्या करना है, आपको क्या करना है, सबसे पहले तो आपको क्या करना है, सबसे पहला काम आपको इसको करेक्ट करने के लिए सबसे पहले जरूरी काम है rankers Gurukul, rankers Gurukul state exam. ये आपका यूट्यूब चैनल और इसी का आपका टेलीग्राम, दोनों को आपको क्या कर लेना, ज्वाइन कर लेना है। दोनों को आप ज्वाइन कर लेना, यूट्यूब को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर देना, ठीक है। अब देखो क्या गलती ना करे। नंबर एक, कोई फालतू की बुक ना खरीदे, बिल्कुल भी बुक नहीं खरीदनी कोई भी आपको, ठीक है। बहुत सारा मटेरियल, मेरा वादा है आपसे, मेरा वादा है हर टॉपिक का, हर टॉपिक का कंटेंट लगभग लगभग हर टॉपिक का, जी स्पेशल जीएस का, कंप्लीट जीएस का फ्री में मैं देने वाला हूं आपको, बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट। आपकी प्यारी सी एप्लीकेशन RG Vikramjeet एप्लीकेशन पर एक फोल्डर बना दिया जाएगा UPPET, उस पर आपका ज्योग्राफी का तो, हिस्ट्री का तो, पॉलिटी का तो, इकोनॉमिक्स का तो, जनरल अवेयरनेस का, करंट अफेयर का। करंट अफेयर के लिए हमारा जो मेन चैनल है ना rankers gurukul ऑफिशियल, डेली के डेली करंट अफेयर आ रही है, उससे बाहर नहीं जाएगा। यानी आपको पहले तो क्या बुक नहीं खरीदनी कोई भी, स्पेशल पेट के नाम से, पेट के नाम से आपको कोई कोर्स नहीं लेना है बिना बात का। कंप्लीट हम करवाने वाले हैं आपको यूट्यूब पे free of cost. Free of cost मतलब फ्री ऑफ कॉस्ट, ठीक है, फ्री ऑफ कॉस्ट होगा आपका। तो यानी फालतू में वही पैसे यहाँ पे भी नहीं लगाने, यहाँ पे भी नहीं लगाने। तीसरी क्या गलती ना करे, एग्जाम को ज्यादा हल्के में मत ले, ठीक है, ज्यादा हल्के में मत ले, इसको आसान मत ले, समझे, ज्यादा आसान मत समझ लेना। आसान मैंने बताया, आसान मत समझ लेना ज्यादा।
ठीक है, ये तो रही आपकी साइकोलॉजिकल मैंने चीज आपको बता दी। अब करना क्या है, ये तो क्या गलती ना करे। अब आपको करना क्या है, जितना भी मैं काम दूंगा आपको वो डेली का डेली निपटा देना आपको, डेली का डेली फिनिश। साथ ही साथ जितने भी मैं आपको मॉक करवाऊंगा उसका एक भी ऐसा क्वेश्चन नहीं होना चाहिए, एक सिंगल भी ऐसा क्वेश्चन नहीं होना चाहिए जो आपको याद ना हो। अगर एक भी ऐसा क्वेश्चन आपका हो गया ना जिसको आपके याद नहीं है, तो फिर मुझे मत कहना कि सर मेरा नहीं हुआ। ठीक है, ठीक है, यानी आपको क्या करना है, हंड्रेड टेन परसेंट आपको एक एक क्वेश्चन रट जाना चाहिए। आपको क्या होना चाहिए, एक एक क्वेश्चन आपके रट जाना चाहिए। ये अब होगा क्या, ठीक है, अब होगा क्या, डेली आपकी क्लास होगी भाई, डेली आपकी क्लास होगी, डेली लाइव क्लास होगी आपकी, डेली लाइव क्लास होगी आपको। और इस पर मैं क्या कराऊंगा, सबसे पहले मैं करवाऊंगा प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस, फिर मैं कराऊंगा आपकी थ्योरी, फिर मैं कराऊंगा आपकी प्रैक्टिस। और ये सभी चीज आपको एक ही जगह मिलेगी, वो है rankers gurukul state exam. तो अगर आप ये मौका नहीं खोना चाहते हैं भाई साहब, फ्री ऑफ कॉस्ट अपना rankers gurukul state exam पे से फ्री ऑफ कॉस्ट का ये मौका नहीं खोना चाहते हैं, तो जल्दी से जाइए rankers gurukul state exam को क्या कर लीजिए, सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए। ये वादा मेरा है, UPSSSC PET आपका क्लियर है हंड्रेड परसेंट। बस आपको क्या करना है, डेली लाइव क्लास देखनी है, प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस कराऊंगा, उसको आपको दिखाऊंगा, दो प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस हुए वो आपको बताऊंगा, फिर आपको साथ ही साथ थ्योरी पढ़ाऊंगा बहुत अच्छे से, प्रैक्टिस आपकी कराऊंगा। और ये seventy five day, seventy five day में आपका सिलेक्शन हंड्रेड परसेंट होगा। और ऐसे नहीं, अगर पूरी मेहनत के साथ काम करके आपने, तो मैं ज्यादा बड़ी बात नहीं बोलूंगा, अस्सी परसेंट, एटी परसेंटाइल का वादा है। आप टारगेट कितना लेके चलना, हंड्रेड का आपका टारगेट रहेगा, हंड्रेड का टारगेट रहेगा तो वो अचीवमेंट कर लोगे आप। अगर अस्सी का टारगेट रहेगा तो साठ करोगे, ठीक है। तो अगले पिछहत्तर, सत्तर से पिछहत्तर दिन आपके लिए जबरदस्त होने वाले हैं। तो उसके लिए आपको क्या करना है, जल्दी से अभी जाइए rankers gurukul state exam क्या कर लीजिए, सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, डेली लाइव क्लास आने वाली है आपकी, ठीक है। तो जब तक के लिए सभी युवा साथियों को जय हिंद, जय भारत, जय श्री श्याम, राम राम। ओके, ठीक है दोस्तों, बाय एंड टेक केयर।